बॉलिवुड फिल्म जगत में ऐसे कई सारे जोड़े हुए हैं जिनके इश्क के चर्चे खूब आम हुए लेकिन जब इनका ब्रेक अप हुआ तो फिर इन्होंने कभी भी एक दूसरे को पीछे मुड़ कर नहीं देखा आज हम आपको ऐसे ही साथ जोड़ियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने ब्रेक अप होने के बाद एक दूसरे की शकल तो दूर, साथ में काम करना भी मनजूर नहीं किया अमिताब बच्चन और रेखा अमिताब बच्चन और रेखा के बारे में कौन नहीं जानता सत्तर के दशक में इनके बीच नस्दीकियों के किस से आम थे बड़े बड़े निर्माता निर्देशक इन्हें अपनी फिल्म में साइन करना चाहते थे लेकिन जब इनके रिष्टे में दरार आ गई तो इन्होंने किसी की नहीं सुनी दोनों के अलग हो जाने के बाद इन्होंने कभी भी साथ में काम नहीं किया सल्मान खान और एश्वर्या राय बच्चन सल्मान खान और एश्वर्या राय बच्चन नब्भे के दशक के सबसे मशूर कपल हुआ करते थे इनके प्यार के किस्से हर मागजीन में छपा करते थे हाला कि कुछ कारणों के चलते इनके बीच दूरियां आ गई और फिर इन्होंने कभी भी साथ में काम नहीं किया सल्मान से ब्रेक अप के बाद एश्वर्या ने विवेक बिरोय का दामन थाम लिया दोनोंने कई सारी फिल्में भी साथ की जिन में से कुछ सफल भी रही हाला कि इनका रिष्टा भी ज्यादा दिनों तक नहीं चल सका इसके बाद इन्होंने भी कभी भी साथ में काम नहीं किया ये कलाकार आज एक दूसरे की शकले भी नहीं देखना चाहते अभिशेक बच्चन और करिश्म कपूर अभिशेक बच्चन और करिश्म कपूर शादी करने वाले थे लेकिन कुछ कारणों के चलते इनका रिष्टा तूट गया इसके बाद इन्होंने कभी भी एक दूसरे की तरफ मुड़ कर नहीं देखा और जिन्दगी में आगे बढ़ गए जौन अब्राहम और बिपाशा बसू अपने समय के सबसे चल्चित कपल हुआ करते थे इनकी जोडी ने कई सारे लोगों को प्रेरना भी दी लेकिन अंत में ये दोनों ही अलग हो गए दोनों ने ब्रेक अप क्यों किया इसका कोई खास कारण सामने नहीं आया लेकिन इन्होंने भी ब्रेक अप के बाद कभी साथ में काम नहीं किया सुशान सिंग राजपूत और सारा अली खान सुशान सिंग राजपूत और सारा अली खान ने एक ही फिल्म में साथ काम किया जिसका नाम केदारनाथ है इसी फिल्म के दौरान इनके इश्क के किस्से लोगों के बीच आए हाला कि फिल्म खत्म होने के बाद इन्होंने साथ में काम करना बन कर दिया अभी विडियो को लाइक करें, शेर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई